हेलो, जय हिंद। कैसे हैं आप सब लोग? इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे साइंस के क्वेश्चंस। ये क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे, इसलिए आपको वीडियो पूरा देखना है और प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। चलिए, पहला क्वेश्चन है, हृदय से रक्त को शरीर के विभिन्न भागों में ले जाने वाली रक्तवाहिकाओं को कहा जाता है। The blood vessels that carry blood from the heart to the various parts of the body are called. पहला धमनियाँ, दूसरा नसें, तीसरा सेप्टम, चौथा कोशिकाएं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, धमनियाँ या आर्टरीज। अगला क्वेश्चन है, इनमें से क्या रक्त का थक्का जमाने में सहायक है? Which of the following helps in the blood clotting? पहला विटामिन ए, दूसरा विटामिन डी, तीसरा विटामिन के, चौथा फॉलिक एसिड। तो जल्दी से इसका आंसर बताइए, लगभग सभी लोगों को इसका आंसर पता होगा। ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा, विटामिन के। अगला क्वेश्चन है, किस प्रकार के रक्त समूह को सार्वभौमिक रक्तदाता के रूप में जाना जाता है? Which of the which of which type of blood group is known as universal donor? पहला ए, दूसरा बी, तीसरा ए बी, चौथा ओ निगेटिव। तो इसका राइट आंसर है option number four, O negative जो है क्या है, यूनिवर्सल डोनर है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में पाचन तंत्र का सबसे लंबा अंग कौन सा है? Which is the longest organ of digestive system in human body? इसमें आपको यहाँ पे ध्यान से देखना है किसका है, पाचन तंत्र का सबसे लंबा अंग है। पहला अग्न्याशयी वाहिनी, दूसरा छोटी आंत, तीसरा बड़ी आंत, चौथा ग्रसनली, ग्रास नली। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, छोटी आंत या स्मॉल इंटेस्टाइन। अगला क्वेश्चन है, पौधे पौधे से पोषक तत्व प्राप्त करते हैं। प्लांट्स रिसीव न्यूट्रिएंट्स फ्रॉम, पौधे कहाँ से या किससे पोषक तत्व प्राप्त करते हैं? पहला वायुमंडल से, दूसरा पर्णहरिम से, पर्णहरित से, तीसरा मृदा से, चौथा प्रकाश से। तो लगभग सभी लोगों को पता होगा, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री, मृदा या मिट्टी से।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित गैसों में से किसे हंसाने वाली गैस के रूप में भी जाना जाता है? Which among the following gases is also known as laughing gas? पहला सल्फर डाइऑक्साइड, दूसरा नाइट्रस ऑक्साइड, तीसरा कार्बन डाइऑक्साइड, चौथा कार्बन मोनोऑक्साइड। तो जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर है option number two, nitrous oxide को लाफिंग गैस भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बैक्टीरिया हैजा का कारण है? Which of the following bacteria causes cholera? पहला कोकस, दूसरा स्पिरिलम, तीसरा विब्रियो कोलेरा, चौथा वेसिलस। इसका राइट आंसर है option number three, Vibrio cholera के कारण हैजा फैलता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा जलजनित बीमारी का एक उदाहरण है? An example of water borne disease is. पहला डिप्थीरिया, दूसरा टॉन्सिल, तीसरा अतिसार, चौथा खसरा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री, अतिसार या डायरिया जो है ये जलजनित बीमारी है। अगला क्वेश्चन है, मिराज या मृग तृष्णा निम्न में से किसका एक उदाहरण है? Mirage is an example of. पहला प्रकाश का परावर्तन, दूसरा प्रकाश का अपवर्तन, तीसरा प्रकाश का कुल आंतरिक परावर्तन, चौथा प्रकाश का प्रकीर्णन। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री, प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन या total internal reflection of light. अगला क्वेश्चन है, शोर को मापने के लिए एसआई इकाई क्या है? पहला एम्पियर, इंग्लिश में आप पढ़िए, what is the SI unit for measuring noise. पहला एम्पियर, दूसरा केल्विन, तीसरा डेसिबल, चौथा कैंडेला। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री, डेसिबल में जो है नॉइस को मापा जाता है। अगला क्वेश्चन है, विद्युत मोटर ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। कौन सी ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है? Electric motor converts energy into mechanical energy. पहला ध्वनि ऊर्जा को, दूसरा मैकेनिकल ऊर्जा को, तीसरा यांत्रिक ऊर्जा को और चौथा बिजली या विद्युत ऊर्जा को। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, विद्युत ऊर्जा को जो है यांत्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट करता है विद्युत मोटर। अगला क्वेश्चन है, बल जिसे क्षेत्रफल से विभाजित किया जाता है, जिस पर वह कार्य करता है, उसे क्या कहते हैं? The force divided by area on which it acts is called. पहला थ्रस्ट, दूसरा भार, तीसरा दाव, चौथा कार्य। तो इसका राइट आंसर है दाव या प्रेशर को, जो प्रेशर इसको कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, पॉलीमर की विशेषताओं में से एक विशेषता है। One of the characteristics of polymer is, पहला उच्च तापमान स्थिरता, दूसरा उच्च यांत्रिक शक्ति, तीसरा उच्च वृद्धि, चौथा कम कठोरता। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री, उच्च वृद्धि या हाई इलोंगेशन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी गैसें पृथ्वी पर ग्रीन हाउस गैस के प्रभाव के लिए जिम्मेदार हैं? Which of the following gases are responsible for green house gas effect on earth? पहला जलवाष्प और नाइट्रोजन, दूसरा कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन, तीसरा ऑक्सीजन और मीथेन, चौथा ओजोन और मीथेन। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, ओजोन और मीथेन। ये गैसें जो हैं ग्रीन हाउस गैस प्रभाव के लिए जिम्मेदार हैं। अगर यहाँ पे इसके साथ अगर मीथेन होता तो ये वाला ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाता। चलिए अगला क्वेश्चन है, सबसे कठोर पदार्थ कौन सा है? Which is the hardest substance? पहला ग्रेफाइट, दूसरा सोना, तीसरा हीरा, चौथा कोयला। तो इसका आंसर सभी को पता होगा, ऑप्शन नंबर थ्री हीरा जो है सबसे कठोर पदार्थ है। इस सेशन में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है, वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना। चलिए साइनिंग आउट।